हेलो माई यूट्यू फैमली कैसे हो आप सब? तो आज मैं आपके लिए एक कैफे स्टाइल समर स्पैशल कोल कोफी की रेसिपी ले के आई हूँ अगर आपने मेरे तरीके से बना लीना तो कोई भी नहीं कह सकता कि आपने कोल कोफी बनाई है बहुत ही टेस्टी बनती है तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी तो सबसे मेले मैंने एक छोटा सा बाउल ले लिया था कांच का और उसमें मैंने 1.5 टीस्पून कॉफी डाल दी थी कॉफी आप कोई भी ब्रैंड के ले सकते हैं मैंने नेस कैफे यूज किया है या देसी खांट या चीन को पीस करके भी ले सकते हो तो जब तक ये दो मिनट के लिए हमारा जो शुगर है वो अच्छे से मिक्स हो गया था तो साथी साथ मैं मैंने कांच का ग्लास ले लिया था और इसको मैं हर्शीस के सिरप से डेकुरेट कर रही थी आप देख सकते हो आपकी मर्जी आप डेकुरेट करना है करो नहीं करना वो भी मत करो तो मैंने या पे अपना जो ग्लास है वो डेकुरेट कर लिया था अब हम कोल्ड कॉफी बनाते हैं मैंने एक जार ले लिया था मिक्सी जार उसमें मैंने वन कप थंडा दूद डाल दिय और साथी साथ मैंने वन टी स्पूल उसमें मैंने मिल्क पाउडर डाला था और थ्री क्यूब आइस के डाले थे ठंडी कोल कोफी होती है तो बहुत स्वाद लगती है अब हम इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और जो हमारी कोल कोफी है एक तम रेडी है बिलकुल स्वाइल बनती है बहुत स्वाद बनती है आप भी मेरे मेरे मेथट से जरूर बनाना बहुत गन्मी हो रही है ठंडा ठंडा पीने का बहुत मन करता है तो आप जरूर इसे बनाना अपने बच्चों को पिलाना और अब मैं उपर से इसको हर्शीस की सिरप से डेकोरेट कर र अपनी फैमिली को पिलाए और मुझे कमेंट सेक्शन पर आपने जरूर बताना है कि रेसिपी कैसी लगी आपको और यह देखिए मैं ऐसे डिजाइन बना रही थी ताकि पीने में तो अच्छी है यह दिखने में भी बहुत स्वाद लगे दिखने में भी अच्छी लगे तो ह आप बनाए अपनी फैमिली को पिलाए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके जरूर जाना टू लाइक शेर और सब्सक्राइब थांक यू फो वाचिंग